हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आज हम लोग shami ka plant के शमी पौधे के बारे में जानते हैं।
फायदा के
फायदे, शमी का पौधा क्यों, उसका फायदा क्या है? दोस्तों, शनि शिव शनि को प्रिय है शमी का पौधा। जाने घर में लगाने के अनगिनत फायदे, यानी उसके फायदे कौन-कौन से हैं। पहला नंबर है, ज्योतिष और वास्तु में पेड़ पौधे को बहुत महत्व दिया गया है। ग्रह नक्षत्रों के बुरे प्रभाव को कम करने के लिए कुछ पौधे बहुत कारगर माने जाते हैं। इनमें से एक है शमी का पौधा। ये शनिदेव और शिव भगवान को प्रिय हैं, इसलिए इसे दैवीय पौधा भी कहा जाता है। इस पौधे को लगाने के अनगिनत फायदे हैं। अब इसका नंबर दो, एक इसका फायदे में इसका दूसरा नंबर है, शमी का पौधे लगाने से घर में बरकत आती है, यानी घर में धन लाभ होता है, कभी भी पैसों की कमी नहीं रहती है। इस पौधे को लगाने से घर का वास्तु दोष भी दूर होता है। इसके प्रभाव से घर की सारी बाधाएं दूर होती है। रोज शमी की पूजा करने से विवाह संबंधी दिक्कतें भी दूर होती है। तीसरा नंबर होगा, शमी का पौधा शनिदेव को प्रिय है। जिन जातकों को जिन जातकों पर साढ़े साती और शनि की ढैया चल रही है, उन्हें शमी का पौधा अपने घर में जरूर लगाना चाहिए। इससे इसका प्रभाव कम हो कम हो जाता है। दोस्तों, जिसको शनि की साढ़े साती होती है या शनि की ढैया होती है, उन्हें शमी का पौधा जरूर लगाना चाहिए और उसका पूजा करना चाहिए। चौथा नंबर है, शमी का पौधा भोलेनाथ को भी पसंद है। इसे लगाने से घर में सुख समृद्धि आती है।
और दुख दूर होते हैं। ये पौधा शनिवार के दिन घर में लगाना बहुत शुभ माना जाता है। इसके अलावा दशहरे के दिन शमी के पौधे को घर में लगाने से तरक्की मिलती है। शमी का पौधा लगाने के लिए शनिवार का दिन उपयुक्त होता है और दशहरा के दिन उपयुक्त होता है। इससे धन की वृद्धि होती है। पांचवा नंबर, शमी का पौधा दैवीय और बहुत पवित्र होता है, इसलिए इसे लगाते समय साफ मिट्टी का ही प्रयोग करें। इसे लगाते समय दिशा का ध्यान जरूर रखें। इसे घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए। शमी के पौधे को छत पर दक्षिण दिशा में रखें। धूप न मिल सके तो इसे पूर्व दिशा में भी लगा सकते हैं। शमी के पौधा को घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए, इससे फायदा होने के बदले में नुकसान ही होता है। अब छठा नंबर देखा जाए, घर आ, घर के मुख्य द्वार के पास भी शमी का पौधा लगा सकते हैं। शाम के समय शमी के पौधे के पास भी एक दीपक जलाकर इसकी पूजा करें। ऐसा करने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। इस पौधे को आप गमले में या फिर सीधे जमीन में भी लगा सकते हैं। नंबर सात, सातवां नंबर है, पैंतालीस दिनों तक रोजाना शाम को शमी के पौधे के पास घी का दीपक जलाएं। ये उपाय विवाह में आ रही सारी बाधाओं को दूर करता है। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।